आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न है 100 ग्राम कॉपर सल्फेट CuSO4 में कितना कॉपर प्राप्त किया जा सकता है? दोस्तों, हमें प्रश्न दिया गया है कि 100 ग्राम कॉपर सल्फेट यानी कि CuSO4 में कितना कॉपर प्राप्त किया जा सकता है, हमें बताना है, ठीक है? तो दोस्तों CuSO4 के लिए सबसे पहले हम इसे हल करने से पहले क्या करेंगे, इसका मोलर द्रव्यमान ज्ञात कर लेते हैं, ठीक है? CuSO4 यानी कि कॉपर सल्फेट का मोलर द्रव्यमान, ठीक है, मोलर द्रव्यमान। तो इसके लिए क्या करेंगे दोस्तों, Cu क्या है, कॉपर, कॉपर के लिए इसका परमाणु द्रव्यमान होता है तिरसठ दशमलव पाँच जोड़ सल्फर का होता है दोस्तों बत्तीस जोड़ ऑक्सीजन का होता है सोलह, ठीक है। तो ये हो गया सोलह गुने चार, तो इसे हल करने पे कितना होगा दोस्तों, एक सौ उनसठ दशमलव पाँच ग्राम मोल की घात माइनस एक, ठीक है। तो ये क्या हो गया दोस्तों, ये आ गया इसका मोलर द्रव्यमान कॉपर सल्फेट के लिए, ठीक है। यानी कि हम यहाँ कह सकते हैं दोस्तों कि एक मोल, ठीक है, एक मोल CuSO4 यानी कि कॉपर सल्फेट जो कि कितना है दोस्तों, एक सौ उनसठ दशमलव पाँच ग्राम मोल की घात माइनस एक, ठीक है, में इसमें क्या होगा, एक मोल CuSO4 में, यानी कि हम ये भी कह सकते हैं दोस्तों एक मोल CuSO4 में SO4 में Cu की संख्या क्या हो जाएगी, Cu का एक प्रमा, एक ग्राम परमाणु, परमाणु कितना हो जाएगा दोस्तों, तिरसठ दशमलव पाँच ग्राम उपस्थित रहता है, ठीक है, उपस्थित रहता है, हम यहाँ लिख लेते हैं उपस्थित, उपस्थित रहता है, रहता है, ठीक है। तो उसके बाद क्या होगा दोस्तों, यानी कि हमें 100 ग्राम के लिए देखना है, ठीक है। तो सौ, 100 ग्राम के लिए क्या करेंगे हम, 100 ग्राम कॉपर सल्फेट, ठीक है, कॉपर सल्फेट, तो 100 ग्राम कॉपर सल्फेट से प्राप्त, प्राप्त कॉपर की मात्रा, कॉपर की मात्रा क्या होगा दोस्तों, बराबर Cu के परमाणु द्रव्यमान यानी कि Cu का एक ग्राम में उपस्थित, यानी कि कॉपर सल्फेट का में Cu का एक ग्राम परमाणु द्रव्यमान बटे कॉपर सल्फेट का द्रव्यमान गुने सौ करेंगे, ठीक है। तो ये क्या आ गया दोस्तों, यानी कि Cu का हो जाएगा तिरसठ दशमलव पाँच बटे एक सौ उनसठ दशमलव पाँच गुने सौ, ठीक है। तो इसे हल करने पे कितना आ जाएगा दोस्तों हमें, ये आ गया उनचालीस दशमलव इक्यासी ग्राम। तो ये आ गया Cu के मात्रा, ठीक है? तो ये हमारे प्रश्न का उत्तर हो गया दोस्तों। हमसे पूछा गया था कि कॉपर कितना, कॉपर सल्फेट में कितना कॉपर प्राप्त किया जा सकता है 100 ग्राम कॉपर सल्फेट में। तो हमने निकाल लिया, हमें कितना मिला? हमें मिला उनचालीस दशमलव इक्यासी ग्राम। ये हमारे प्रश्न का उत्तर हो गया। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।